A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का YT Education पे। 30 जनवरी के इस करंट अफेयर की क्लास में आपका स्वागत है, जो कि ये वीडियो आपको रोज सुबह के 6 बजे लेकर आता हूं। लेकिन आज का ये वीडियो कुछ इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, जनवरी महीने का आज 30 जनवरी का डेट है, यानी कि महीना खत्म होने को है। तो हमने सोचा कि करीब 50 ऐसे प्रश्न आपको शेयर किए जाए जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो ये जनवरी से 50 करंट अफेयर आपके लिए। जी हाँ, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और इसका आंसर भी करने की आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कोशिश जरूर कीजिएगा अगर आपको आंसर आता है तो। ठीक है, इसका पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा YT Education के टेलीग्राम चैनल पे, वहां से जाके आप इसको डाउनलोड भी कर लेंगे। साथ ही साथ आपको बता देना चाहते हैं कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। तो आज का पहला प्रश्न क्या कहता है दोस्तों, ये रहा आपके सामने। कौन सा देश दूसरा सबसे बड़ा स्मार्टफोन मार्केट बन चुका है? आंसर कीजिएगा, आपके पास है 3 सेकेंड यहां पे आंसर देने के लिए। अपने आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा ताकि आपको आंसर पता लग सके। देखिए ऑप्शन है अमेरिका, भारत, चीन या जापान। तो ये आंसर होगा दोस्तों it's a B. Note कर लेंगे आप लोग, अगर आपका उत्तर आ रहा है बी यहाँ पे Bharat is the correct answer, जो कि स्मार्टफोन के मामले में यहाँ पे पूरे दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बन चुका है। तो जाहिर सी बात है सवाल पैदा होता है यहाँ पर कि पहले स्थान पे कौन है सर? बिल्कुल, तो वो है अमेरिका, यूएसए। तो जो बात होती है यूएसए की, तो इसका कैपिटल क्या है? तो कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, नोट कर लीजिएगा। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है डोनाल्ड ट्रंप। आंसर नोट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है कि ग्रैमी अवार्ड 2020 में किसे song of the year award मिला है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे आप इसका। बिल्कुल, अगर आप यहाँ पे उत्तर कर रहे हैं बिली एलिश, नोट कर लीजिएगा, बिली एलिश को ग्रैमी अवार्ड 2020 में सम्मानित किया गया है। ये जो है कलाकार, ये है 18 वर्षीय, नोट कर लीजिएगा, 18 वर्षीय हैं और song of the year award third है ना, 3 ग्रैमी इनको मिले हैं। ठीक है, कितने? तो 3 ग्रैमी मिले हैं इनको, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कितनी हस्तियों को पद्म सम्मान 2020 के लिए चुना गया है। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, यहां से क्वेश्चन बनेंगे। और थोड़ा सा आपको मैं एक लिस्ट देने वाला हूं जो कि पद्म सम्मान से रिलेटेड जितने लोगों को यहाँ पे दिए गए हैं वो आपको आंसर पता होना चाहिए। जो फेमस फेमस हैं लोग उनका मैं यहाँ पे बता दूंगा। ठीक है, पद्म सम्मान 2020 में 7 हस्तियों को पद्म विभूषण दिया गया है, याद रखिएगा। जी हाँ, ये पद्म विभूषण है ना, विभूषण ये दिया गया है 7 लोगों को, ठीक, और 16 लोगों को पद्म भूषण और 118 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो ये पद्म सम्मान जो है दोस्तों 3 तरह का होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले वीडियोस में बताया भी है।
एक होता है दोस्तों पद्म विभूषण, उसके अलावा होता है पद्म भूषण और उसके अलावा होता है पद्मश्री। और ये तीनों जो है अवार्ड दिए जाते हैं भारत के अच्छे नागरिकों को। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लेंगे। तो टोटल यहाँ पे जो सम्मान दिया गया है दोस्तों, आंसर डी कर लेंगे 141 टोटल, है ना। 7, 16 और 118, ये तीनों अवार्ड का यहाँ पे ऑप्शन में डाल दिया था मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कीजिएगा 7 पद्म विभूषण और 16 पद्म भूषण और 118 पद्मश्री। ओके, यानी कि टोटल मिला के 141 यहाँ पे दिए गए हैं सम्मान, पद्म सम्मान। क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा दोस्तों, आंसर करने की कोशिश करेंगे। शिव भोजन योजना किस राज्य में शुरू की गई है? चलिए उत्तर कीजिएगा यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में। शिव भोजन योजना जो है दोस्तों, आपको बता देना चाहते हैं कि ये महाराष्ट्र में शुरुआत की गई है। ये एक ऐसी योजना है दोस्तों जो कि 26 जनवरी, ये डेट याद रखिएगा, याद ही रहेगा आपको वैसे भी, 26 जनवरी 2020 को पूरे राज्य में शिव भोजन योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के तहत गरीबों को 10 रुपए में एक थाली भोजन देने का योजना है। कितने में? तो 10 रुपए एक थाली, है ना, एक थाली भोजन देने की योजना है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क लगा लीजिएगा, अक्सर एग्जाम में पूछता है जो करंट के क्वेश्चन होते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे एक चीज और पूछना चाहूंगा कि महाराष्ट्र के अभी तत्कालीन सीएम कौन है? तो ये आप उत्तर कीजिएगा उद्धव ठाकरे, ठीक है, नोट कर लेंगे। यहाँ की जो राजधानी होती है वो मुंबई होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब आपको यहाँ पे ये बताना है कि यहाँ के राज्यपाल कौन है, क्योंकि मैं आपको कल भी बताया था यहाँ के राज्यपाल के बारे में, यहाँ पे राज्यपाल कौन है। तो ये तीन चीज आपको एटलीस्ट याद होनी चाहिए। आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा अगर आप वीडियो देख रहे हैं रेगुलर तो। आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 5 का, वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक में 2020 के भारत किस स्थान पर रहा? जी हाँ, आपको बता दें कि ये वैश्विक प्रतिभा स्पर्धा WEF है ना, WEF यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में हर साल सालाना जारी किया जाता है ये रिपोर्ट, ठीक है। और ये वैश्विक प्रतिस्पर्धा प्रतिभा में सूचकांक में भारत का पावदान देखिए कितना है, तो अभी फिलहाल 72वां है। आंसर यहाँ पे बी कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। इसका पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, आप लोग बिल्कुल ही टेंशन नहीं लेंगे। कल सुबह, मतलब सुबह में आपको ये जब वीडियो खत्म होगा उसके बाद आपको ये टेलीग्राम पे शेयर कर दिया जाएगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। आंसर है दोस्तों यहाँ पे बी 72वां, नोट कर लीजिएगा। और ये अभी फिलहाल पिछले साल से 2019 में पिछले पावदान से ये 8 पावदान नीचे घसक के 72वें स्थान पे आ चुका है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। ओके, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में किस राज्य को पदक तालिका में पहला स्थान दिया गया?
बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे आंसर है आपका बी, महाराष्ट्र। सबसे पहली चीज यहाँ पे, और असम में हो रही है ये जो खेल इंडिया यूथ गेम्स है, ये इस बार कहाँ आयोजन हो रहा है? तो याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन बनता है, तो असम में हो रहा है। और यहाँ पे महाराष्ट्र ने करीब 78 गोल्ड, है ना, ये डेटा याद रखिएगा थोड़ा, आप लोग इसको लिख लीजिएगा अगर कॉपी कलम लेके बैठे हैं तो। 78 गोल्ड, 77 सिल्वर, है ना, 77 सिल्वर और 101 ब्रॉन्ज, ठीक है, तो 101 ब्रॉन्ज सहित कुल 256, है ना, नोट कर लीजिएगा आप लोग, मेडल जीतकर ये पहले स्थान पे बना रहा। ओके, इतना काफी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर पहली बार पुरुष टुकड़ी का नेतृत्व करने वाली महिला अफसर कौन बनी है? बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे क्या तानिया शेरगिल। आंसर क्या करेंगे यहाँ पे? It's a B, Tania Shergill. Captain Tania Shergill के नाम से जानी जाएगी। अब ये पहली बार पुरुष टुकड़ी का नेतृत्व करने वाली ये पहली महिला अफसर बनी है गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पे। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, गणतंत्र दिवस पूछ सकता है यहाँ पे क्वेश्चन की 26 जनवरी कब अपनाया गया? तो 26 जनवरी 1950 को इसको अपनाया गया था, लागू किया गया था एक्चुअली, अपनाया गया था 1946 में, ये भी याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। और ये दोस्तों इसको प्रमाण कब दिया गया है ना, तो 26 नवंबर 1949 को, ठीक। चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर कीजिएगा कि टेस्ट क्रिकेट में 5 लाख रन पूरे करने वाले विश्व की पहली टीम कौन सी बनी है? तो यहाँ पे एक इंटरनेशनल क्वेश्चन है क्रिकेट से, टेस्ट क्रिकेट में 5 लाख रन पूरे करने वाले, 5 लाख रन ये पूरा टीम बना चुका है अभी तक जितने लोग खेले भी हैं, ठीक है। तो आंसर करेंगे दोस्तों वो है इंग्लैंड, ठीक है। और इंग्लैंड जो है इसको क्रिकेट का जगत मतलब पिता भी कहा जाता है, ठीक है। यहीं से क्रिकेट की शुरुआत हुई है, इंग्लैंड ने ही शुरुआत की है। इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल भी क्रिकेट है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है दोस्तों? तो याद रखिएगा ये हॉकी है, ये पता होना चाहिए आपको। ऑस्ट्रेलिया का क्या है? तो यहाँ भी क्रिकेट है, ये राष्ट्रीय खेल यहाँ का। और श्रीलंका का क्या है, ये आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्योंकि ये क्रिकेट ही है, आप सभी को पता होना चाहिए। खैर, यहाँ से रिलेटेड मैं आपको बता दूं कि 5 लाख रन पूरा करने वाला विश्व का ये पहला टीम बन चुका है, ठीक है, इंग्लैंड। ओके, याद रखिएगा। एक क्वेश्चन मेरा आपसे यहाँ पे रहेगा कि इंग्लैंड के अभी तत्कालीन आईसीसी वनडे में, ओडीआई में कैप्टन कौन है, ये आंसर कीजिएगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में। ओके, अगला क्वेश्चन, 23वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया गया है?
बिल्कुल आंसर क्या करेंगे दोस्तों, 23वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव मनाया गया है लखनऊ में, जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी होती है। ठीक है, और ये 23वां संस्करण था इनका, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ की राजधानी लखनऊ होती है। सीएम जो है आपके योगी आदित्यनाथ हैं और आनंदीबेन पटेल जो है यहाँ की क्या है, आनंदीबेन पटेल गवर्नर हैं। और यहाँ का जो आपका कैपिटल सिटी है वो लखनऊ है। तो फिट यूथ फिट इंडिया इस साल का इसका थीम रहा, क्योंकि कुछ दिवस ऐसे हैं जिसका थीम आपको याद रखना इंपॉर्टेंट भी है। तो 23वां संस्करण हुआ राष्ट्रीय युवा महोत्सव का। तो इस साल का इसका जो थीम था फिट यूथ, याद रखिएगा। ये सारे चीजें आपको पीडीएफ में नहीं मिलेगा, लिख लीजिए, फिट यूथ फिट इंडिया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस हर साल कब मनाया जाता है? बिल्कुल यहाँ पे आंसर करेंगे दोस्तों 26 जनवरी को मनाया जाता है। आंसर हमारा बी हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस हर साल 26 जनवरी को ही संपूर्ण विश्व में मनाया जाता है। ठीक है, ये पूरे विश्व की बात की गई है। तो 26 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस, ये मैंने बताया भी है पिछले क्वेश्चन में, पिछले दिन का। ठीक है, और विश्व सीमा शुल्क संगठन की स्थापना 1952 में की गई थी, ये भी मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। ठीक है, और ये जो क्या करता है, इसमें सीमा शुल्क सहयोग के जरिए यहाँ पे परिषद के रूप में इसकी बैठक की गई, इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस 26 जनवरी 1952 से सेलिब्रेट किया जाता है। आंसर बी कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 दोस्तों, भारत के 71वें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि कौन थे? देखिए ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूं, जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे आप। बिल्कुल इस बार थे दोस्तों जायर बोल्सोनारो। आंसर हमारा डी कर लेंगे। दोस्तों आपको बताना होगा कि यहाँ पे जो ये किस देश से हैं, तो ये दोस्तों राष्ट्रपति हैं किस देश के, तो ब्राजील के। ये क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, बिल्कुल किस देश के हैं, कौन थे, ये दोनों चीजें आपको याद रखनी होंगी। ठीक है, तो इस बार हमारा जो देश है 71वां गणतंत्र दिवस सेलिब्रेट किया है, जहां पे ब्राजील के राष्ट्रपति बोल्सोनारो आए थे अतिथि के रूप में। और यहाँ पे भारत और ब्राजील के बीच में करीब 9 ऐसे समझौते भी हुए हैं जिनको लेकर बहुत बड़ी चर्चा हुई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 26 जनवरी 2020 को भारत ने अपना कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया? अभी आंसर कीजिएगा 71वां, जो कि मैं आपको बता चुका हूं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर साल कब मनाया जाता है?
बिल्कुल, अगर आपका उत्तर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे 25 जनवरी, तो आंसर आपका बी हो जाएगा, सही उत्तर है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस की शुरुआत कब की गई थी? ये मैंने आपको कल बताया था, वैसे 2011 में की गई थी। ये दिवस चुनाव आयोग के 61वें स्थापना वर्ष तक तत्कालीन राष्ट्रपति जो थी उस समय, है ना, 61वां जो उस समय हमारा क्या था, तो स्थापना वर्ष था इसका, चुनाव आयोग का, ठीक है, चुनाव आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन का, ठीक है। तो उस समय जो हमारी तत्कालीन राष्ट्रपति थी प्रतिभा पाटिल जी, है ना, प्रतिभा पाटिल, इन्होंने इसकी शुरुआत की। किसकी? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में 25 जनवरी को इसको हर साल अब सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखें दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, भारतीय पर्यटन दिवस, है ना, ये राष्ट्रीय यानी कि भारत की ही राष्ट्रीय बात हो रही है, तो भारतीय राष्ट्रीय पर्यटन दिवस जो है ये हर साल 25 जनवरी को ही सेलिब्रेट किया जाता है। आंसर यहाँ पे भी आप 25 जनवरी करेंगे, लेकिन ऑप्शन सी है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। और विश्व पर्यटन दिवस अगर पूछ दे यहाँ पे कि विश्व पर्यटन दिवस हर साल कब मनाया जाता है, ठीक है, तो ये डेट याद रखिएगा 27 सितंबर, ठीक, ये डेट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि राष्ट्रीय बालिका दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो ये याद रखिएगा दोस्तों, आंसर सी होगा यहाँ पे, 24 जनवरी को हर साल राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। और ये इसकी शुरुआत कब हुई थी? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, 2008 में इसकी शुरुआत कर दी गई थी। राष्ट्रीय बालिका दिवस जो है ये किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है? तो पूरे देश में बालिकाओं को, यानी कि जो फीमेल के होती हैं, यानी कि जो महिलाएं होती हैं, उनको सशक्तिकरण प्रदान करना और जो भी लिंगानुपात में कमी आ रही थी उस चीज़ को बढ़ावा देना कि मतलब यहाँ पे लिंगानुपात की कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, इनके पढ़ाई लिखाई को लेकर, इनकी स्वच्छता को लेकर आगे इस पे चर्चा किया गया और राष्ट्रीय बालिका दिवस जो है इस रूप में मनाया जाता है ताकि इस दिन इनको प्रोत्साहन दिया जा सके इन सभी चीज़ों के लिए। अगला क्वेश्चन है कि इसरो ने अपने किस संचार उपग्रह को जनवरी 2020 में सफलतापूर्वक कक्षा से स्थापित किया है, कक्षा में स्थापित किया है? तो देखिए आपको मैं बता देना चाहता हूं कि ये है GSAT-30। Answer हमारा सी हो जाएगा यहाँ पे। इसरो के संचार उपग्रह GSAT-30 को फ्रेंच के गुआना के, देखिए फ्रेंच के, ये ना चाइना मत समझ लीजिएगा, चाइना में युवान है ना, युवान एक शहर है जहाँ पे अभी कोरोना वायरस से रिलेटेड बहुत सारे जीके बन रहे हैं वहाँ पे, मैं आपको दूंगा अभी आगे। इसरो को संचार उपग्रह GSAT-30 को फ्रेंच के गुआना के कौरू में स्थित एक स्पेस सेंटर है जो कि यूरोपियन रॉकेट एरियन कहलाता है और इसमें 5VT 252 से लॉन्च किया गया। इसरो के मुताबिक करीब आपको दोस्तों यहाँ पे बता दें कि 3357 है ना किलो वजनी ऐसी सैटेलाइट है और 15 साल तक ये काम करेगा, ठीक है। GSAT-30 answer C कर लेंगे। दोस्तों इसरो का मुख्यालय कहाँ है?
तो याद रखिएगा ये बेंगलोर में है, ठीक, ओके। चलिए इसके अध्यक्ष कौन है अभी, जल्दी से आंसर कीजिएगा। के सिवान अभी वो यहाँ से हटाए जा चुके हैं। इसरो के अभी अध्यक्ष कौन है, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे फटाफट यहाँ पे। तो बिल्कुल यहाँ पे जिनका उत्तर आ रहा है K Sivan is the correct answer, note कर लीजिएगा, के सिवान ही है यहाँ के क्या तो अध्यक्ष इसरो के, ठीक है, हटाए नहीं गए हैं। ये कंफ्यूज करने के लिए मैंने आपसे पूछा, बहुत सारे लोग यहाँ पे आंसर गलत भी कर देते हैं, ठीक है, ऑप्शन देखकर, लेकिन आप आंसर कीजिएगा के सिवान है अभी। अगला क्वेश्चन है कि मोडेरा सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो आंसर है दोस्तों ये गुजरात में है। गुजरात की राजधानी कहाँ है दोस्तों? तो याद रखिएगा it's a Gandhinagar, है ना, एग्जाम में पूछ सकता है ये। और गुजरात के महेशाणा में मोडेरा सूर्य मंदिर स्थित है। इस मंदिर का निर्माण पाटन के राजा भीमदेव सोलंकी ने करीब 1026 ईस्वी में कराया था और ये पुष्पा नदी के किनारे बना हुआ है सूर्य मंदिर, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे कि जनवरी 2020 में कितने बच्चों को राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? बिल्कुल आंसर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। जी हाँ, 22 बच्चों को यहाँ पे दिया गया। लेकिन कब दिया गया? तो 22 जनवरी को, 22 जनवरी 2020 को ये 22 बच्चों को राष्ट्रीय वीरता का पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कोरोना वायरस, देखिए चाइना की बात कर रहा था मैं, ये आ चुका है, तो कोरोना वायरस किस देश में फैला हुआ है अभी? तो ये आंसर करेंगे दोस्तों चीन में, जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। और चीन की राजधानी क्या हुआ है दोस्तों? तो बीजिंग है, नोट कर लीजिएगा। और यहाँ का एक शहर है दोस्तों युवान, है ना, जो कि अभी कोरोना वायरस से बहुत ही ज़्यादा ग्रसित है। वहाँ से लोग जो आ रहे हैं उनकी स्कैनिंग हो रही है और जो लोग यहाँ से चाइना जा रहे हैं थोड़ा सा सतर्क रहें। और जो लोग भारत में भी इसके आने की बहुत सारी संभावनाएं बताई जा रही हैं, तो जो लोग भी मीट ईटर हैं यानी कि मांसाहारी लोग हैं, वो लोग खासकर इस सब चीज़ों से सचेत रहें और इससे अवगत रहें, है ना, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा जानवरों के से ही फैल रहा है ये रोग कोरोना वायरस, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि यूएन की ने 1 जनवरी में 2020 की रिपोर्ट जारी की है। इसके अनुसार दुनिया भर में कितने करोड़ लोग बेरोजगार या बिना ढंग के रोजगार के हैं? तो आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे 47 करोड़ ऐसे लोग हैं जो कि, जिसका रिपोर्ट किसका है तो यूएन का है, ठीक है। अब यूएन ने ये 2020 का रिपोर्ट जारी किया है और बताया कि 47 करोड़ ऐसे बेरोजगार हैं जो कि कोई भी ढंग का काम नहीं कर रहे हैं, मतलब ढंग का इनका रोजगार नहीं है, बस काम चल रहा है और इनका काम हो रहा है, ठीक है। ऐसे लोग कितने हैं टोटल विश्व में? तो 47 करोड़ हैं, याद रखिएगा, ठीक। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं 21 दुनिया के सबसे लंबे बालों का गिनीज रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये आंसर कर दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे नीलांशी पटेल है ये, ठीक है, नीलांशी पटेल, जो कि 6 फुट 3 इंच का इनका पूरा बाल है। अगला क्वेश्चन है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन किस शहर में हुआ? देखिए ये क्वेश्चन मैं भी बता चुका हूँ, थोड़ी देर पहले बताया था। आपको बता दें कि स्विट्जरलैंड का ये शहर है दावोस। आंसर हमारा बी कर लीजिएगा। और यहाँ पे WEF world economic forum है ना, इसका शिखर सम्मेलन अभी 2020 का आयोजन इस शहर में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 23 है कि भाजपा के 11वें अध्यक्ष कौन बने हैं? बिल्कुल यहाँ पे आंसर क्या करेंगे दोस्तों जल्दी से, Jagat Prakash Nadda is the correct answer. Answer हमारा सी हो जाएगा। जगत प्रकाश जो जेपी नड्डा हैं भाजपा के, ये 11वें अध्यक्ष चुने गए हैं। और नड्डा जो है वो मूल रूप से हिमाचल के हैं रहने वाले, बिलासपुर एक जगह है हिमाचल में, ठीक है, वहाँ के रहने वाले हैं, ठीक है। तो हिमाचल की राजधानी कहाँ होती है दोस्तों? याद रखिएगा शिमला है, ठीक है। और यहाँ की जो कैपिटल है ये शिमला है। और यहाँ के सीएम का नाम क्या है, कल मैंने बताया था, जल्दी से आंसर कीजिएगा, ठीक है, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने घाघरा नदी का नाम बदलकर क्या करने के प्रस्ताव पास किए हैं? सरयू नदी, नोट कर लीजिएगा, आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। घाघरा नदी का नाम अब बदला जा रहा है, यहाँ पे इसका नाम बदल कर रखा जाएगा सरयू नदी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे 25, भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किस दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल याद रखिएगा 15 जनवरी को ये मनाया जाता है, भारतीय खाद्य निगम की स्थापना दिवस हर साल 15 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। तो जनवरी में कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं, खासकर उन सभी को आप लोग को ध्यान में रखना होगा। ये डे कब से मनाया जाता है दोस्तों? खाद्य निगम दिवस, भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा दोस्तों ये 1965 में इसकी स्थापना की गई थी, 15 जैन को। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में थल सेना दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे 15 जनवरी को ही थल सेना दिवस सेलिब्रेट करते हैं। ये कब से करते हैं? ये 1949 से कर रहे हैं हम लोग। और लेफ्टिनेंट जनरल के बाद यहाँ पर जो फील्ड मार्शल के नाम से जानते हैं, अभी लेफ्टिनेंट जनरल एम करियप्पा जो हैं, ठीक है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछ सकता है, एम करियप्पा है ना, एम करियप्पा के अध्यक्षता में भारतीय थल सेना ने शीर्ष कमांडर का पदभार ग्रहण करने के उपलक्ष्य में यह दिवस को सेलिब्रेट किया है, ठीक है। एम करियप्पा के भारतीय थल सेना के शीर्ष कमांडर के पदभार ग्रहण करने के उपलक्ष्य में यह दिवस मनाया गया। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है कि सीआरपीएफ का नया डीजी किन्हें नियुक्त किया गया है?
डॉक्टर AP Maheshwari. Note कर लीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जी हाँ, वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं ये डॉक्टर AP Maheshwari, और ये SS Deswal की जगह अपना सीआरपीएफ में नया डीजी कमांड जो है नियुक्त हुए हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, कर्म योद्धा ग्रंथ ये नामक पुस्तक किसके ऊपर लिखी गई है? बिल्कुल, ये हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, ये उनके ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है। दोस्तों आपसे मेरा सवाल है, क्योंकि मैं क्वेश्चन आपको बता चुका हूं इसीलिए पूछ रहा हूं आपसे यहाँ पे कि कर्म योद्धा ग्रंथ का लेखक कौन है। ठीक है, लेखक बताइएगा। क्योंकि आपको मैं बता दूं कि अमित शाह ने इस पुस्तक का विमोचन किया था, यानी कि इसको लॉन्च किया था। ठीक है, ठीक है, अब आपको इसका लेखक का नाम खोज कर बताना है। ठीक है, आपके पास समय है, आंसर जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 29, महिलाओं की सुरक्षा हेतु दामिनी नामक हेल्पलाइन किस राज्य में लॉन्च किया गया है? बिल्कुल दोस्तों, उत्तर प्रदेश में इसे लॉन्च किया गया है। आंसर हमारा सी हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, और ये क्यों शुरू किया गया है? तो महिलाओं की सुरक्षा को लेकर इसे दामिनी हेल्पलाइन को नंबर को चालू किया गया है। राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? बिल्कुल 12 जनवरी को मनाया जाता है दोस्तों हर साल राष्ट्रीय युवा दिवस। क्यों मनाया जाता है दोस्तों? तो जो स्वामी विवेकानंद थे उनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य पे राष्ट्रीय युवा दिवस को यहाँ मनाया जाता है। कब से मनाया जाता है दोस्तों? तो ये 1984 से सेलिब्रेट किया जा रहा है, याद रखिएगा। और ये 12 जनवरी 1984 को पहला राष्ट्रीय युवा दिवस भारत में मनाया गया। आपको बताना चाहेंगे कि 1985 में पहली बार भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया था, ठीक है, 85 में, ठीक है। लेकिन 84 में भारत सरकार ने हर साल इसको मनाने का एक रूप का फैसला किया। 1995 में क्या हुआ कि पहली बार राष्ट्रीय युवा दिवस के दिन राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किया गया। वो कहाँ किया गया था? तो भोपाल में सबसे पहला आयोजन हुआ था, भोपाल में 1995 में। तो ये डेटा याद रखिएगा आप लोग, हो सकता है क्वेश्चन यहाँ से बन सके। और इस बार 2019 में, है ना, 2019 में 12 जनवरी 2019 को स्वामी विवेकानंद के 156वीं, है ना, 2019 की बात कर रहा हूँ, है ना, ये अभी मनाया गया था। और स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था ये क्वेश्चन पूछ सकता है, तो 1863 को, 12 जनवरी। ठीक, अगला प्रश्न है कि विश्व हिंदी दिवस हर साल कब मनाया जाता है? चलिए दोस्तों आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 31 का यहाँ पे। बिल्कुल, जिनका भी उत्तर आ रहा है दोस्तों 10 जनवरी, आंसर बी कर लेंगे। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य है, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे, उसको लिख लीजिए। हर साल इसको 10 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। और इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य है कि विश्व में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए जागरूकता पैदा करना तथा हिंदी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में पेश करना। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे हिंदी सम्मेलन जो है ये कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है? तो यह याद रखिएगा 10 जनवरी 1975 से। ठीक है, नागपुर जो है यहाँ पे सबसे पहला आयोजन हुआ, यह सबसे पहला आयोजन किया गया था नागपुर, महाराष्ट्र का ये शहर है और इसलिए इस दिन विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री नरेंद्र माफ कीजिएगा, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह 10 जनवरी 2006 को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई थी। 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस भी मनाया जाता है। ठीक है, 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस, ये याद रखिएगा हिंदी दिवस, और ये विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है 10 जनवरी को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि लुइस ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल ये याद रखेंगे दोस्तों, 4 जनवरी को लुइस ब्रेल दिवस मनाया जाता है। लुइस ब्रेल जो है नेत्रहीन के लिए ब्रेल लिपि का निर्माण करने वाले प्रसिद्ध व्यक्ति थे लुइस ब्रेल, उनके जन्मदिन के अवसर पर ये मनाया जाता है। ये उनका जन्म हुआ था 1809 में, है ना, ये याद रखिएगा लुइस ब्रेल का, ठीक, 4 जनवरी को, इसलिए यह दिन चुना गया। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की स्वीटी कुमारी को international young player of the year का अवार्ड दिया गया? जल्दी से आंसर कीजिएगा आप लोग। बिल्कुल ये बिहार से हैं, और बिहार की राजधानी क्या होती है दोस्तों? तो ये पटना होती है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ के सीएम कौन है? तो नीतीश कुमार है यहाँ के सीएम अभी। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? चलिए ये है फागू चौहान, ठीक है, याद रखिएगा। और बिहार के नवादा जिले की रहने वाली है, बाढ़ के क्षेत्र से रग्बी खिलाड़ी है ये स्वीटी कुमारी को international young player of the year का अवार्ड इसको दिया गया है। स्वीटी जो है यह अवार्ड पाने वाली देश की पहली रग्बी खिलाड़ी है, जो कि बिहार का भी नाम इन्होंने रोशन किया है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इंडियन रेलवे ने अब कौन सा सिर्फ एक ही हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया है? तो ये मैं आपको क्वेश्चन करा चुका हूँ, ये पहले भी था हेल्पलाइन, कस्टम का कंप्यूटराइज था ये, ठीक है। तो 139 नंबर याद रखिएगा, कभी भी आपको कोई भी ट्रेन के बारे में पता करना हो तो आप इस नंबर पे कॉल करके हेल्प करा सकते हैं, ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गोल्डन ग्लोब 2020 अवार्ड में किस फिल्म को बेस्ट मोशन फीचर का अवार्ड मिला है? बेस्ट मोशन फीचर का अवार्ड मिला है, याद रखिएगा, आंसर कीजिएगा, it's a 1917 ये फिल्म है। ये आपको बता देना चाहते हैं कि बेस्ट मोशन फीचर फिल्म का अवार्ड इसको दिया गया है, कहाँ? तो गोल्डन ग्लोब 2020 अवार्ड में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सोमालिया की राजधानी कहाँ है दोस्तों? ये थोड़ा सा स्टैटिक जीके का है क्वेश्चन, याद रखिएगा, मोगादिशु, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे, देश की पहली इंडियन बास्केटबॉल लीग का आयोजन किस राज्य में किया गया है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, Chhattisgarh is the correct answer. Chhattisgarh की राजधानी होती है दोस्तों अटल नगर, याद रखिएगा, ये रायपुर से नाम इसका बदलकर अटल नगर रख दिया गया है। यहाँ के सीएम कौन है दोस्तों? जल्दी से आंसर कीजिए, ये कल ही मैंने बताया है क्वेश्चन आपको, ठीक है, आंसर कमेंट कीजिएगा और गवर्नर का भी नाम कर दीजिएगा यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन है कि देश के पहले स्वदेशी विमान वाहक जहाज विक्रांत को किस वर्ष तक सेना में शामिल किया जाएगा?
बिल्कुल आंसर है 2021 तक। जिनका भी उत्तर बी आ रहा है उनका उत्तर सही है। और ये कोची के, जी हाँ, शिपयार्ड में चल रहा है और फिलहाल उम्मीद है कि 2021 में इसे सेना में शामिल कर लिया जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देश का पहला स्मार्ट इंटरनेशनल एथलेट्स ट्रैक किस राज्य में बनाया गया है? बिल्कुल ये राष्ट्र है महाराष्ट्र और ये चंद्रपुर जिले में बल्लापुर के स्थित एक पहला स्मार्ट इंटरनेशनल एथलेट्स ट्रैक बनाया जा चुका है। ओके, आंसर ए कर लेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे भारत के 28वें सेना प्रमुख कौन बने हैं? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा। इनको 28वें, जी हाँ, 28वें सेना के प्रमुख के रूप में नियुक्ति दी गई है। अगला क्वेश्चन है कि दोस्तों सी गार्डियंस 2020 नामक नौसैनिक युद्धाभ्यास किन देशों के बीच आयोजित किया गया है? तो जल्दी से उत्तर करेंगे दोस्तों यहाँ पे। बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे it's a, जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, चीन और पाकिस्तान के बीच में। ठीक है, सी गार्डियंस 2020 नामक जो है नौसैनिक युद्धाभ्यास चीन और पाकिस्तान के बीच में ये किया गया है। ठीक है दोस्तों, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद होती है। यहाँ के प्रधान जो प्रेसिडेंट हैं अभी वो हैं इमरान खान, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि रिवोल्यूशनरी गार्ड्स किस देश के सैन्य संगठन है? बिल्कुल आंसर क्या करेंगे दोस्तों, it's a Iran. Answer हमारा डी हो जाएगा। ओके, ईरान की राजधानी तेहरान होती है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय विज्ञान कांग्रेस के 107वें सत्र का उद्घाटन कहाँ किया है, मतलब किस शहर में किया है? तो बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे Bengaluru is the correct answer. जिनका भी उत्तर बी आ रहा है वो सही है। कर्नाटक की ये कैपिटल सिटी होती है बेंगलुरु। और नरेंद्र मोदी ने भारतीय विज्ञान कांग्रेस के 107वें सत्र का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे बड़ा करियर रॉकेट किस देश ने लॉन्च किया है? बिल्कुल अगर आपका उत्तर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे China is the correct answer. Answer हमारा बी हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। करियर रॉकेट सबसे लॉन्च किया गया है यहाँ चाइना के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने cyber safe women initiative launch किया है? बिल्कुल अगर आपका उत्तर आ रहा है दोस्तों ए महाराष्ट्र, तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है, आंसर हमारा ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि इसरो ने किस राज्य में अंतरिक्ष के लिए नया केंद्र खोला है?
जल्दी से उत्तर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। बिल्कुल Karnataka is the correct answer. ISRO जो है ये कहाँ पे है? कर्नाटक में ही है। इसका जो सेंटर है वो इसकी राजधानी बेंगलोर में है, याद रखिएगा। और यहाँ पे एक राज्य में अंतरिक्ष के लिए नया केंद्र स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि जनवरी 2020 में भारत के किस खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? बिल्कुल आंसर करेंगे यहाँ पे दोस्तों, Irfan Pathan is the correct answer. Answer हमारा डी हो जाएगा। भारतीय क्रिकेट टीम के ये खिलाड़ी हैं और ये अब संन्यास ले चुके हैं सभी फॉर्मेट से। तो 2020 में इनकी ये ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने वाले जनवरी के पहले खिलाड़ी हैं मतलब 2020 के। ठीक है, चलिए इरफान पठान के नाम दोस्तों पहले ओवर में 3 विकेट लेने का रिकॉर्ड भी है, ठीक है, ऐसे भारतीय का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्ष 2020 का पहला दोहरा शतक किस खिलाड़ी ने लगाया है? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे। बिल्कुल यहाँ पे आंसर कीजिएगा दोस्तों, मार्नस लेबुसन। नोट कर लीजिएगा, मार्नस लेबुसन। आंसर हमारा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का ये खिलाड़ी है, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने गति पोर्टल लॉन्च किया है? तो देखिए आंसर यहाँ पे दिया गया एक्चुअली, तो नितिन गडकरी जो है इन्होंने दिया है। आपको मैं बता दें कि नितिन गडकरी जो है ये सड़क परिवहन मंत्री में आते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और गति जो है एक पोर्टल लॉन्च किया इन्होंने अपने इस कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन है और आज का ये आखिरी प्रश्न है कि भारत सरकार ने कोरोना वायरस के लिए कितने शहरों को 24/7 हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया है? जल्दी से उत्तर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, अगर आप उत्तर करना चाहते हैं इसका। बिल्कुल अगर आप उत्तर करेंगे दोस्तों यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, it's a 7, note कर लीजिएगा दोस्तों, 7 ऐसे शहरों को ये 24/7 हेल्पलाइन के लिए इसको दिया गया है। उनमें कि भारत का दिल्ली, चेन्नई, बेंगलोर, मुंबई जैसे और भी बड़े शहर हैं जो यहाँ पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, वहाँ से जो भी चाइना से आने वाले विमान है उसकी चेकिंग चल रही है, उसके ऊपर बहुत सारा काम हो रहा है कि ये वायरस जो है भारत में आकर ना फैले और इससे सचेत होने की जरूरत है भी पूरे भारत को और हमें भी और आपको भी। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही था दोस्तों। आप हमारे साथ यहाँ बने रहे, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। 50 प्रश्न आपके लिए लेकर आए थे जो कि जनवरी मंथ का था, और इससे भी और अगर प्रश्न ज़्यादा मिलेंगे तो मैं आप तक लाकर शेयर जरूर कर दूंगा जनवरी के लिए। और भी करंट अफेयर, हर महीने का करंट अफेयर आपको एक बार कलेक्शन करके दे दिया जाएगा, 100 या 200 जितने भी क्वेश्चन मिले वो सारे क्वेश्चन आपको हर महीने के मिल जाएंगे। लेकिन ये सुबह के 6 बजे करंट अफेयर देखना आप लोग ना भूलें, जहाँ पे डेली करंट अफेयर में टॉप 10 करंट अफेयर आपको दिए जाते हैं। तो इन टॉप 10 के अलावा जो इसका डिस्क्रिप्शन दिया जाता है वो मिलकर आपको और भी क्वेश्चन क्रिएट करता है। तो इसलिए इस वीडियो को जरूर देखें सुबह के 6 बजे। इसके बाद जनरल साइंस की क्लासेस दी जा रही हैं, वो भी क्लास देखिए आप लोग, 10 बजे का टाइम रहता है, वो क्लास अटेंड करें। उसके बाद शाम को मॉक टेस्ट है बिहार दरोगा के मेंस के लिए, वो जीके जीएस का क्लास जरूर अटेंड करें आप लोग। ओके, चलिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।